Sabarmati Online Classes में आप लोगों का स्वागत है। चलिए आज नेक्स्ट देखते हैं निबिड़ संकुलित संरचनाएँ क्या होती हैं। निबिड़ संकुलित संरचनाएँ, तो जो ठोस होते हैं उनके अवयवी कण, यानी अवयवी कण का मतलब क्या, कण, परमाणु या फिर आयन जो होते हैं इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि उनके मध्य जो रिक्त स्थान होता है वो न्यूनतम हो, इसे ही बोलते हैं निबिड़ संकुलित संरचनाएँ। कहने का मतलब है जो ठोस के कण होते हैं, जैसे ये अवयवी कण कोई मान लिया हमने, इस प्रकार से व्यवस्थित हो कि इनके मध्य जो, इनके मध्य जो रिक्त स्थान होता है वो न्यूनतम हो, या फिर ऐसे भी हो सकते हैं इनके मध्य जो रिक्त स्थान हो वो क्या हो, न्यूनतम हो। तो ऐसे संरचनाओं को हम लोग बोलते हैं निबिड़ संकुलित संरचना। बात करते हैं निबिड़ संकुलित संरचनाओं के प्रकार की। तो निबिड़ संकुलित संरचनाएँ जो होती हैं मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं। एक विमा में निबिड़ संकुलन होता है, द्विविमा में निबिड़ संकुलन होता है और त्रिविमा में निबिड़ संकुलन होता है। तो एक विमा में निबिड़ संकुलन क्या होता है? एक विमीय निबिड़ संकुलन में अवयवी कण जो होते हैं एक पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए रखा जाता है। यानी एक विमा में निबिड़ संकुलन में होता क्या है कि जो अवयवी कण हैं, यानी कण, परमाणु या आयन हैं, इनको अणु परमाणु या आयन को एक दूसरे से स्पर्श करते हुए एक पंक्ति में रखा जाता है। तो इनको हम लोग क्या बोलते हैं, एक विमा में निबिड़ संकुलन। जैसे एक ये अवयवी कण है, दूसरा ये अवयवी कण है, इनको एक दूसरे से स्पर्श करते हुए एक पंक्ति में रखा जाए तो ये जो हमारा संकुलन प्राप्त होता है, निबिड़ संकुलन संरचना प्राप्त होती है, इसे कहा जाता है एक विमा में निबिड़ संकुलन। इन संरचनाओं में क्या होता है कि जो प्रत्येक अवयवी कण होते हैं निकटवर्ती अवयवी कणों को स्पर्श करते हैं। कितने निकटवर्ती अवयवी कणों को? दो। यानी इसमें जो प्रत्येक अवयवी कण है अपने निकटतम, एक इधर वाला और एक इधर वाला, दो अवयवी कणों को क्या करता है, स्पर्श करता है। कोई भी ले लीजिए, जैसे ये वाला अवयवी कण मान लेंगे तो ये इस गोले को स्पर्श कर रहा है और इस गोले को स्पर्श कर रहा है, तो इनको बोलते हैं क्या चीज़, एक विमा में निबिड़ संकुलन। अच्छा, माइंड में आता होगा कि ये किनारे वाले जो गोले हैं ये तो एक ही को स्पर्श कर रहे हैं, तो क्योंकि ये गोले स्वतंत्र हैं आगे भी संरचना जुड़ने के लिए, इसलिए इन गोलों की हम लोग बात नहीं कर रहे हैं, हम बीच वाले गोलों की बात कर रहे हैं कि प्रत्येक कण जो होता है अपने बगल वाले दो अवयवी कणों को स्पर्श करता है। बात करते हैं उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है, यानी एक विमा में निबिड़ संकुलन में उपसहसंयोजी संख्या कितनी होती है। तो पहले हम लोग उपसहसंयोजी संख्या की परिभाषा देख लेते हैं। किसी अवयवी कण के निकटतम अवयवी कणों की संख्या को उपसह संयोजन संख्या कहते हैं। यानी कोई अवयवी कण है और उसके निकटतम जितने अवयवी कण हैं, जितनी संख्या है उनकी, उसे ही बोलते हैं उपसहसंयोजी संख्या। तो जैसे इस विमा, एक विमा में निबिड़ संकुलन में ये कोई कण है तो इसके निकटतम कितने अवयवी कण हैं? तो निकटतम एक इधर वाला और एक इधर वाला दो है, इसलिए इनकी उपसहसंयोजन संख्या कितनी हो जाएगी? दो हो जाएगी। आगे देखते हैं द्विविमा में निबिड़ संकुलन क्या होता है। तो एक विमा निबिड़ संकुलित संरचना को, यानी एक विमा वाली जो निबिड़ संकुलित संरचना है, इनको आपस में जोड़ करके, आपस में कैसे, एक ये हो गई, इसी तरह एक हमारी जैसे ये कोई एक विमा में निबिड़ संकुलन संरचना है, तो इन दोनों को आपस में जोड़ करके, यानी ये वाला पूरा उठा करके यहाँ रख दिया जाए, आपस में जोड़ करके जो संरचना प्राप्त होती है इसे बोलते हैं द्विविमा में निबिड़ संकुलन। तो जो द्विविमा में निबिड़ संकुलन होता है इनको हम दो प्रकार से जोड़ सकते हैं। एक तो जैसे मैंने पहले ये जोड़ के बताया कि कोई एकल विमा में निबिड़ संकुलन था, उसमें हमने दूसरी जोड़ दी, लेकिन दूसरी हमने ध्यान से देखिए कैसे जोड़ी है, एक के नीचे एक जोड़ी है हमने। थोड़ा बड़ा फिगर में देखते थे। ये दो प्रकार के होते हैं, वर्गीय वर्गीय निबिड़ संरचना और षटकोणी निबिड़ संरचना जो होती है। यानी कि जो द्विविमान में निबिड़ संकुलन होता है दो प्रकार से हो सकता है, पहला है वर्गीय निबिड़ संरचना और दूसरा है षटकोणी निबिड़ संरचना। कैसे? जैसे उदाहरण के थ्रू ये दिखाया गया है कि जैसे ये एक गोला है, ऊपर वाली खाली परत को आप लोग देखिए, इस वाली परत को, तो ये एक विमा में निबिड़ संकुलन संरचना है। उसी तरह ये सेकंड वाली भी एक विमा में निबिड़ संकुलन संरचना थी। इन सबको आपस में जोड़ करके क्या बना दिया गया है, द्विविमा में निबिड़ संकुलन संरचना। तो इन गोलों को हमने कैसे रखा है कि सभी गोले एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं, सभी के केंद्र एक सीधी रेखा में है, सभी के केंद्र क्या है, एक सीधी रेखा में है, और एक के नीचे हमने एक रखा है, एक गोले के नीचे एक गोला रखा है, तो इसको बोलते हैं वर्गीय निबिड़ संरचना। वर्गीय निबिड़ क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें एक वर्ग प्राप्त होता है। जैसे इसमें देखा जाए कि ये वाला गोला कितने गोलों को स्पर्श कर रहा है, तो एक, दो, तीन, चार, कितने को, चार, और अगर इनको मिला दिया जाए तो हमें एक वर्ग जैसी संरचना प्राप्त होती है, एक वर्गीय संरचना प्राप्त होती है, इसलिए इनको बोलते हैं वर्गीय निबिड़ संकुलन। मान लिया जाए कि ये जो ऊपर वाला निबिड़ संकुलन है इसका मान ए है, तो जो दूसरे नंबर पे निबिड़ संकुलन है ये बिल्कुल पहले नंबर जैसा ही है, उसके नीचे ही है, यानी अगर पहले वाले को ए माना जाए तो इसको भी ए कहा जाएगा, और तीसरा भी जस्ट उसी के नीचे है, यानी इसका नाम भी ए होगा। तो अगर कहा जाए कि ए वर्गीय निबिड़ संरचना किस रूप का होती है, तो ये हमारा ए ए ए के रूप का होती है। इनका रूप क्या होता है, ए ए ए। अच्छा, बात करते हैं इनकी उपसह संयोजन संख्या कितनी होती है। तो उपसह संयोजन संख्या हम लोग देख चुके हैं कि जो अवयवी कण है, जितने अवयवी कणों को स्पर्श करता है उसे क्या बोलते हैं, उपसह संयोजन संख्या। तो हमने मान लिया कि ये वाला अवयवी कण है और अपने पड़ोस में कितने अवयवी कणों को स्पर्श कर रहा है, एक ये हो गया, दो ये हो गया, तीन ये हो गया और चार ये हो गया, जिनको ये खुद स्पर्श कर रहा है, यानी इनकी उपसहसंयोजन संख्या कितनी हो जाएगी? चार हो जाएगी। और इनका रूप क्या है? ए ए ए का है। सेकंड देखते हैं जो षटकोणी निबिड़ संरचना होती है वो क्या होती है। इसमें जो हमारे अवयवी कण होते हैं, यानी एक विमा में निबिड़ संकुलन संरचना वाली है, इसमें कणों को इस प्रकार व्यवस्थित करते हैं कि जो बीच में, यानी इसको गर्त बोलते हैं, गर्त में गोलों को व्यवस्थित किया जाता है। जैसे ये दो गोले हैं तो इन दो गोलों के बीच में तीसरे वाले गोले को रखा जाए तो इस प्रकार जो संरचना प्राप्त होगी उसे बोलते हैं षटकोणी निबिड़ संरचना, जैसे यहाँ पर दर्शाया गया है। इन दो गोलों के बीच में इसको रखा गया है, इन दो गोलों के बीच में इसको रखा गया है, तो इस प्रकार जो संरचना प्राप्त होगी उसको बोलते हैं षटकोणी निबिड़ संरचना। मान लिया जाए कि ऊपर वाली जो एक विमी निबिड़ संरचना है इसको हमने ए मान लिया, तो नीचे वाले को क्या ए मानेंगे? नहीं, क्योंकि ये ऊपर वाले से भिन्न है, ऊपर वाले के नीचे नहीं है, इसलिए इसका नाम हम लोग बी दे देते हैं। फिर तीसरे वाले का हम लोग नाम क्या रखेंगे? ए। क्यों? क्योंकि ये बिल्कुल ऊपर वाले जैसा है, ऊपर वाले केंद्र के समान ही इसका केंद्र है, इसलिए इसका नाम फिर से ए दे दिया जाएगा। चौथे वाले का नाम क्या दिया जाएगा? बी। क्यों? क्योंकि ये सेकंड नंबर वाले यानी बी वाले के जैसा ही है इसका केंद्र, इसलिए इसका नाम बी होगा। तो पूछा जाए षटकोणी निबिड़ संकुलन किस रूप का होता है, तो ए बी ए बी, इसी तरह ए बी ए बी करके रूप का होता है। अच्छा, इसमें उपसहसंयोजन संख्या कितनी है? तो मान लिया हमने कोई ये अवयवी कण है, तो इसके निकटतम कितने अवयवी कण इसको स्पर्श कर रहे हैं? छः, एक दो तीन चार पाँच छः। बीच में कहीं पर भी ले लीजिए, निकटतम जो अवयवी कण है स्पर्श कर रहे हैं उनकी संख्या कितनी होगी? छः, इसलिए इनकी उपसहसंयोजन संख्या हो जाएगी छः। यानी षटकोणी निबिड़ संकुलन में उपसहसंयोजन संख्या कितनी होती है? छः होती है। और इनका रूप क्या होता है? ए बी ए बी। आगे देखते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक है रिक्तियाँ क्या होती हैं। रिक्तियाँ तो जो क्रिस्टल जालक होता है, क्रिस्टल जालक मतलब अवयवी कण का एक दूसरे के रूप में स्पर्श करते हुए व्यवस्थित होना। तो क्रिस्टल जालक में यद्यप क्रिस्टल जालक सघन संकुलित होते हैं, सघन संकुलित का मतलब है एक दूसरे से नज़दीक नज़दीक गोले व्यवस्थित होते हैं, फिर भी गोलों के मध्य कुछ रिक्त स्थान रह जाता है। जैसे ये दो गोले हैं, इनके बीच कोई रिक्त स्थान रह जाता है, जिन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? अंतराल छिद्र या फिर रिक्तियाँ बोलते हैं। यानी गोलों को व्यवस्थित किया जाए तो इनके बीच में जो रिक्त स्थान होता है उससे ही रिक्तियाँ कहते हैं। बात करते हैं रिक्तियों के प्रकार की, तो रिक्तियाँ मुख्यतः कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं। रिक्तियाँ मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। पहला है चतुष्फल की रिक्तियाँ और दूसरा है अष्टफल की रिक्तियाँ। पहला है चतुष्फल की और दूसरा है अष्टफल की।
चतुष्फलकी क्या होता है, पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं। जब तीन गोले परस्पर सटाकर रखे हों, तीन गोले कैसे रखे हों, सटाकर रखे हों, और उनके ऊपर चौथा गोला रख दिया जाए, यानी तीन गोले परस्पर सटाकर कैसे रखे जाएंगे, इस प्रकार रखे हों, तीन गोले परस्पर सटाकर रखे हों और उनके ऊपर चौथा गोला कहाँ रख दिया जाए, यहाँ रख दिया जाए, तो उनके मध्य जो रिक्त स्थान रहेगा उसे बोलते हैं चतुष्फलकी रिक्त स्थान। आप लोग इसे गोल कोई भी सामान लेकर के करके देख सकते हैं, तब आप लोगों को बीच में साफ साफ रिक्त स्थान दिखेगा। जैसे बॉल को अगर एक दूसरे से सटा करके रखा जाए और उसके ऊपर यहाँ चौथी बॉल रख दी जाए तो इनके बीच में कुछ रिक्त स्थान रह जाता है, जिसे बोलते हैं चतुष्फलकी रिक्तियाँ, जो दर्शाया गया है। बात करते हैं अष्टफलकी रिक्तियाँ क्या होती हैं। इसमें जब तीन गोले परस्पर संपर्क में रखे जाएं, वही चीज़ है, यानी तीन गोले परस्पर संपर्क में रखे गए हैं और उनके ऊपर पुनः तीन गोले रख दिए जाएं, पुनः तीन गोले कहाँ रखे जाएंगे, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ रख दिया जाए। परस्पर उनके ऊपर तीन गोले रख दिए जाएं तो उनके मध्य भी कुछ रिक्त स्थान होता है, जिसे क्या बोलते हैं, अष्टफलकी रिक्तियाँ। इसे आप लोग करके देखेंगे तो ज़्यादा क्लियर होगा। बात करते हैं कि चतुष्फलकी रिक्तियाँ और अष्टफलकी रिक्तियों में संबंध क्या होता है। इसे आप लोग देख सकते हैं, पहले हमने तीन गोले ये ब्लू कलर में दिखाए हैं और अगले तीन गोले हमने रेड कलर में दिखाए हैं। इस प्रकार रखे हों तो उनके बीच कुछ रिक्त स्थान रह जाता है, जिसे बोलते हैं हम लोग अष्टफलकी रिक्तियाँ। चतुष्फलकी रिक्तियाँ जो होती हैं अष्टफलकी रिक्तियों की दुगनी होती हैं, यानी अगर चतुष्फलकी रिक्तियाँ जो होती हैं वो अष्टफलकी की दुगनी होती हैं, यानी अगर अष्टफलकी रिक्तियों की संख्या एन हो, कैपिटल एन मान ले हम अष्टफलकी, तो चतुष्फलकी वाली रिक्तियाँ कितनी हो जाएंगी, दुगनी, यानी दो एन हो जाएंगी। यदि अष्टफलकी रिक्तियों की संख्या एन हो तो चतुष्फलकी रिक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, टू एन हो जाएगी। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और आगे भी पूरे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.